मेरे दोस्त अगर मैं तुछ से पूछू कि डॉल्फिन और शार्क में कौन जीतेगा तो जरूर तेरा जवाब होगा कि ये डॉल्फिन शार्क के सामने कैसे टिकवाएगी और मेरे दोस्त तू गलत है देख मेरे भाई जो ये डॉल्फिन की जो ये पूछ होती है वो इसे नीचे और नीचे से उपर आने में बहुत मदद करती है इसी कारण ये बड़ी तेजी से जाकर शार्क का पेट भी फाड़ सकती है इसी कारण मेरे भाई शार्क डॉल्फिन से डड़ती है तेरको ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब भी करना मेरे दोस्त मिलता हूं अगली वीडियो में